नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज 10 दिसंबर को पूरे विश्व में मानवाधिकार दिवस मनाया जा रहा है। आशा है आप लोग भी मानव के अधिकार के लिए जो उपयोगी कदम है उसे अवश्य उठाएंगे खुद तथा एक दूसरे को प्रेरित करेंगे, क्योंकि आज पूरी दुनिया में मानव के अधिकार की रक्षा हेतु बहुत सारे आयोग का गठन किया गया है, लेकिन इतना आयोग का गठन होने के बावजूद भी आज मानव को मूलभूत आवश्यकता भी उपलब्ध नहीं कराई जा रही है। इसी के संबंध में मैंने कुछ शिकायत किया था, क्योंकि बिहार में कुछ ऐसे पुलिस पदाधिकारी हैं जो काफ़ी भ्रष्ट हैं और उसे बचाने में पूरा डिपार्टमेंट भी कभी-कभी लग जाता है। मेरे साथ भी ऐसी कई घटनाएं हुई है जिसका खुलासा मैंने RTI के माध्यम से, लोक शिकायत के माध्यम से भी किया है। आप लोग देखें किस प्रकार बिहार में कुछ पुलिस पदाधिकारी आपस में एक दूसरे को बचाने का काम करते हैं तथा शिकायत करने पर शिकायतकर्ता के ही खिलाफ एफआईआर तक दर्ज करवाई जा सक जाती है, जिसके खिलाफ मैंने भी शिकायत बाद हाई कोर्ट में भी दर्ज करवाई है। चलिए देखें, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें तथा इसे इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। यहाँ देखें, मैंने कुछ मुख्य बिंदुओं को कलर कर दिया है। आप लोग डेट और नाम और कुछ बिंदुओं पर अवश्य ध्यान रखेंगे। सुनवाई में परिवादी सूचना के बावजूद अनुपस्थित रहे। यह लोक सूचना, ए, सॉरी, लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी द्वारा निर्गत किया गया है आदेश, जबकि लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी द्वारा मुझे कोई सूचना नहीं दी गई है, न ही नोटिस निर्गत किया गया था। सुनवाई में अनुप-, अनुपस्थित कर दिया गया। लोक प्राधिकार का प्रतिवेदन ज्ञापांक पाँच सौ पचहत्तर बाईस दिनांक बारह दस बाईस प्राप्त हुआ। लोक प्राधिकार द्वारा प्रतिवेदित किया गया है कि परिवादी पत्र के आलोक में कहना है कि बिंदु एक में उल्लेख है कि विभिन्न पुलिस जिला में हम आम जनता को ससमय उचित सेवाएं प्रदान नहीं की जाती है। इस संबंध में कहना है रतवारा ओपी द्वारा ससमय सेवाएं प्रदान की जाती है। बिंदु दो में उल्लेख किया गया कि रतवारा ओपी में वर्षों से प्रताड़ित किया जा रहा है, जो सरासर गलत है। ये सभी पदाधिकारी पर ही एक तरफा कार्रवाई तथा झूठा रिपोर्ट देने की बात कही जाती है, जो भी गलत है। रतवारा आलमनगर थाना कांड संख्या अट्ठावन इक्कीस दर्ज कर फंसाए जाने की बात कही गई है। कांड इसके प्रतिद्वंदी द्वारा दर्ज कराया गया है। जहां तक तत्कालीन ओपी अध्यक्ष रामनिवास चौधरी एवं अन्य से मिलकर फंसाने की बात गलत प्रतीत होती है। चूँकि पुलिस को आवेदक प्रवीण कुमार शर्मा से कोई विवाद नहीं है, आवेदक प्रतिद्वंदी से मिलकर झूठा केस में फंसा की बात भी गलत है। इस प्रकार ये थाना द्वारा ओपी द्वारा यह प्रतिवेदन लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी के समक्ष प्रस्तुत किया गया, जिसमें मुझे सुनवाई का अवसर नहीं दिया गया, न ही कोई नोटिस निर्गत किया गया। इस संबंध में मैं आप लोगों को अब सच्चाई RTI के माध्यम से जो उपलब्ध करवाया है सूचना और उसमें जो सूचना आयुक्त का आदेश हुआ है, यह भी आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, जिससे स्पष्ट हो जाएगा कि पुलिस किस प्रकार हर कोर्ट हर आयोग को गुमराह कर गलत प्रतिवेदन दे रही है। देखिए, मैं यह सूचना आयोग का आदेश है मेरा ही, बाद में इसमें मैंने भी कुछ पॉइंट को रंगीन किया है, कलर किया है, आप लोग देखें। अपीलार्थी का कथन है कि उसके द्वारा दायर वाद के कारण उसके विपक्षी ने पुलिस के मेल से उन पर ही एफआईआर दर्ज करवा दिया है। यह मैं साबित कर चुका हूं सूचना आयोग में कि पुलिस की मेल से मुझ पर एफआईआर दर्ज करवाई है, जो कि सही है। नीचे देखिए, इसलिए प्रतिवादी लोक सूचना पदाधिकारी पुलिस अधीक्षक कार्यालय मधेपुरा को आदेश दिया जाता है कि प्राथमिकता की प्रति और आरोप पत्र की प्रति पुनः निबंधित डाक से अपीलार्थी को एक माह के अंदर उपलब्ध करा दें, अन्यथा अपील इस संबंध में शिकायत बात दायर कर सकते हैं। इसमें सूचनाओं को देने में आप लोग देखें, सूचनाओं को प्रदान करने में एक वर्ष दो माह का विलंब भी परिलक्षित होता है। इस विलंब के लिए दोषी श्री राम निवास चौधरी तत्कालीन थाना अध्यक्ष रतवारा ओपी के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई की जाने हेतु इसे पुलिस अधीक्षक मधेपुरा के संज्ञान में लाया जाए। इस तरह यह विलंब एक वर्ष दो माह का हुआ है, जबकि लोक शिकायत में ओपी का कहना है कि यहाँ सभी सेवाएं सौ समय दी जाती है। पहले आप लोग देखे ही हैं, इस आदेश में कहा गया है, लेकिन सौ समय कोई सेवा प्रदान नहीं की जाती है। झूठे रिपोर्ट करने की भी खुलासा मैंने किया है सूचना आयोग के समक्ष, जिसमें खुद थाना से लेकर एसपी खुद दोषी नज़र आ रहे हैं, जिसके खिलाफ कार्रवाई हेतु डीआईजी सहरसा को भी आदेश दिया गया है। आप लोग देखें, अब जब झूठे रिपोर्ट का खुलासा किया जाता है पुलिस पदाधिकारी का, तो वो टंकक भूल बस का बहाना बनाते हैं। देखें, इसमें भी मैंने एक शिकायत किया था जिसमें प्रतिवादी थाना अध्यक्ष रतवारा ओपी के विरुद्ध कार्रवाई करने का आदेश हुआ है तथा जो भी कर्मी टंकक भूलवश किए हैं उसके खिलाफ भी कार्रवाई करने का आदेश हुआ है। जिस किसी भी अधिकारी कर्मी के कारण टंकक भूल या किसी अन्य कारण से गलत जांच प्रतिवेदन बना हो, उसके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु इसे पुलिस उप महानिरीक्षक सहरसा के संज्ञान में लाया जाए। सूचनाओं को प्रदान करने में हुए लगभग दो माह के विलंब के लिए जो भी दोषी हों उसके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु भी इसे पुलिस उप महानिरीक्षक सहरसा के संज्ञान में लाया जाए। यह मामला सब मुझसे ही जुड़ा हुआ है। मैंने कई पुलिस पदाधिकारी के झूठे रिपोर्ट का खुलासा किया था, जिसके कारण मुझ पर बाईस तीन दो हज़ार इक्कीस को जानलेवा हमला भी करवाया गया, जिसमें मैं बाल बाल ईश्वर की कृपा से बच गया हूँ। अब पुलिस के खिलाफ मैं लगातार जो दोषी हैं उस पर कार्रवाई करने हेतु लगातार प्रयत्नरत हूँ। इस प्रकार मानव की अधिकार की रक्षा हेतु आप भी मानवाधिकार दिवस पर अवश्य संकल्प संकल्प लें कि मानव के अधिकार के लिए हम सभी एकजुट होकर लड़ेंगे, जिससे मानव की अधिकार का रक्षा हो सके। जय हिंद।